नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। bihar में छुट्टियों की रूटीन जो है वो घोषित कर दी गई है। bihar में सरकारी छुट्टी कितने अवकाश होंगे, कितनी छुट्टियां होंगी, ये बीते दिनों ही bihar सरकार की ओर से जारी कर दिया गया और अब नवनियुक्त शिक्षकों के लिए Time Table भी जारी कर दिया गया है कि ये जो नवनियुक्त शिक्षक है वो कितने बजे स्कूल पहुंचेंगे, कितने बजे उनकी छुट्टियां होंगी। बता दें कि सुबह 9 बजे से क्लासेस शुरू हो जाएंगे और छुट्टियां यानी शिक्षकों की छुट्टी शाम के 5 बजे होंगी। इतना ही नहीं, जो कमज़ोर स्टूडेंट्स हैं, जो वीक स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए एक्स्ट्रा क्लासेस भी bihar सरकार द्वारा की जा रही है। तो देखिए, बीपीएससी द्वारा जो है नवनियुक्त शिक्षक बहाल किए गए, bihar सरकार द्वारा उन्हें नियुक्ति पत्र भी बांटा गया और अब उनकी पोस्टिंग भी कर दी गई है, उनकी Time Table भी जो है वो जारी कर दी गई है। इस वक्त आपके स्क्रीन पर वो Time Table हम दिखा रहे हैं। देखिए, सुबह 9 बजे से बच्चे स्कूल आना शुरू कर देंगे, शाम के 5 बजे तक शिक्षकों को स्कूल में ही रहना पड़ेगा। इतना ही नहीं, जो कमज़ोर बच्चे होंगे, जो वीक स्टूडेंट्स होंगे, उनके लिए एक्स्ट्रा क्लासेस भी टीचर्स को लेना होगा। स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति करने और छात्रों की उपस्थिति संख्या में सुधार करने के बाद अब शिक्षा विभाग ने प्रदेश में सभी प्रकार के राजकीय प्रारंभिक एवं माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालय हेतु मॉडल Time Table जारी कर दिया है। Time Table के अनुसार सुबह 9 बजे विद्यालय खुलेगा, जहां छात्रों के लिए छुट्टी दोपहर 3:30 बजे हो जाएगी। वहीं शिक्षकों की छुट्टी शाम 5 बजे होगी। नए समय सारणी आगामी 1 तारीख से यानी 1 दिसंबर से प्रभावी होगा। इसके साथ ही 1 दिसंबर से सभी स्कूलों में मिशन दक्ष की भी शुरुआत की जा रही है। शिक्षा विभाग द्वारा स्कूलों के लिए Time Table जारी करने की वजह भी बताई गई है। शिक्षा विभाग के अनुसार विद्यालय अनुश्रवण व्यवस्था के स्थायित्व लेने के उपरांत शिक्षा विभाग द्वारा लगभग 40,000 विद्यालयों का निरीक्षण प्रतिदिन किया जा रहा है। विद्यालय निरीक्षण से यह स्पष्ट हुआ है कि प्रारंभिक एवं माध्यमिक विद्यालयों के खुलने एवं बंद होने के समय में भिन्नता है, अपितु प्रत्येक कक्षा यानी प्रत्येक पीरियड की अवधि में भी अंतर है। यहाँ तक कि दोपहर की भोजन की घंटी में भी एक रूपता नहीं है। उपरोक्त कारणों को दृष्टिगत रखते हुए राज्य के सभी प्रारंभिक एवं माध्यमिक उच्च माध्यमिक में मॉडल Time Table निम्न रूप से निर्धारित किया गया है। संस्कृत बोर्ड के अंतर्गत विद्यालय तथा राजकीय उर्दू विद्यालय में उपरोक्त मॉडल Time Table का पालन करेंगे। बता दें कि 45 मिनट का मिशन दक्ष होगा। विभाग ने 1 दिसंबर से मिशन दक्ष प्रारंभ किया है, जिसमें उन बच्चों की शिक्षा पर विशेष जोर दिया गया है जो पढ़ने में कमजोर हैं। इनके लिए स्कूल में छात्रों की छुट्टी होने के बाद 45 मिनट की स्पेशल क्लास ली जाएगी। हर दिन ये क्लास दोपहर 3:30 से 4:15 तक चलेगा। जारी निर्देश के अनुसार यदि विद्यालय में किसी कक्षा का बोर्ड या और सेंटअप परीक्षा ली जा रही हो तो अन्य कक्षाओं को सस्पेंड नहीं किया जाएगा। अन्य कक्षाओं में अध्यापन का कार्य चलते रहना चाहिए। साथ ही शनिवार को विद्यालय में पूरे दिन गतिविधि रहेगी। भोजन अवकाश तक अध्यापन का कार्य होगा। टिफिन के यानी ब्रेक पीरियड के बाद अभिभावकों के साथ बैठक एवं बाल संसद आयोजित किए जाएंगे। बता दें कि सुबह 9 बजे विद्यालय खुलने का समय है। 9 बजे से 9:30 तक प्रार्थना, योगाभ्यास, व्यायाम और ड्रिल होगा। 9:30 से 10:10 तक पहली घंटी, 10:10 से 10:50 तक दूसरी घंटी, 10:50 से 11:30 तक तीसरी घंटी, 11:30 से 12:10 तक चौथी घंटी, 12:10 से 12:50 तक ब्रेक पीरियड यानी मध्यांतर होगा। पांचवी घंटी जो है वो 12:50 से 1:30 तक, फिर छठी घंटी 1:30 से जो है 2:10 तक और ऐसे ही जो आठवीं घंटी है वो 3:30 तक चलेगी और फिर छुट्टी 3:30 पे हो जाएगी। और जो मिशन दक्ष रखा गया है उसके अंतर्गत यानी 3:30 से 4:15 तक स्पेशल क्लास उन वीक स्टूडेंट्स के लिए जाएंगे जो पढ़ाई में कमज़ोर हैं। और ये तमाम जो है वो छात्रों के लिए थी, लेकिन 5 बजे तक शिक्षकों को रहना होगा। शिक्षक जो है वो 5 बजे तक क्लासेस लेंगे। तो देखिए सुबह 9 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक नवनियुक्त शिक्षकों का जो ये ड्यूटी है वो चलता रहेगा। तो बीपीएससी ने टीचर्स रिक्रूटमेंट एग्जाम ले लिया। इसमें 1,20,000 नवनियुक्त शिक्षक बनाए गए। दूसरे फेज़ में भी एग्जाम होने वाला है। अब ऐसे में तमाम जो फर्स्ट फेज़ की तमाम प्रक्रिया पूरी कर ली गई है अभ्यर्थियों को, और जो नवनियुक्त शिक्षक है उनकी पोस्टिंग भी कर दी गई है, उनकी टाइम टेबल भी रिलीज कर दी गई है bihar सरकार द्वारा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आप देखते रहिए news4nation।